हाय एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है बहुत ही बढ़िया होंगे। मैं गीता वर्मा फिर से एक बार Geetakinnu lifestyle में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। मेरे पास बहुत सारी रिक्वेस्ट आती है कि मैम एंटी एजिंग कोई पैक बता दीजिए, हमारे बहुत ज़्यादा wrinkles पड़ गए हैं, हमारी जो स्किन है उस पर इतनी सारी फाइन लाइंस हो गई हैं, एज ज़्यादा लगती है, साथ ही सर्दियाँ चल रही हैं, बहुत ज़्यादा ड्राइनेस की प्रॉब्लम हो गई है। आपको पता है जिस इंसान की स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई होती है उसको झुर्रियाँ भी जल्दी पड़ती हैं। इस चीज़ में जो ऑयली स्किन वाले होते हैं वो हमेशा फ़ायदे में रहते हैं क्योंकि उनकी स्किन हमेशा मॉइस्चराइज रहती है, क्योंकि ऑयल निकलता रहता है, ऑयल रिलीज़ होता है। वैसे तो ऑयली स्किन वालों की भी बहुत सारी प्रॉब्लम होती है, पर झुर्रियों के मामले में ऑयली स्किन वालों को झुर्रियाँ कम होती हैं क्योंकि उनकी स्किन हमेशा मॉइस्चराइज रहती है, क्योंकि तेल निकलता रहता है, हमेशा मॉइस्चर रहता है उनकी स्किन में, तो वो हमेशा फ़ायदे में रहते हैं इस चीज़ में। बाकी में और में बहुत सारा नुकसान होता है क्योंकि पिंपल्स हो जाते हैं, बहुत सारे मेकअप उनका नहीं टिकता है और सारी प्रॉब्लम्स रहती है ऑयली स्किन वालों को, पर इस चीज़ में उनका हमेशा फ़ायदा रहता है। तो dry skin वाले क्या करें जिनको झुर्रियाँ पड़ गई है, dry skin बहुत ज़्यादा है, तो मैं आज अपना Skincare Routine शेयर कर रही हूँ कि किस तरीके से मैं अपनी स्किन को मेंटेन करती हूँ ताकि मेरी फाइन लाइंस और झुर्रियाँ जल्दी ना आए, एज बहुत जल्दी ज़्यादा ना लगे, कम लगे। हर कोई चाहता है कि जल्दी बुढ़े ना हो, जवान रहें। तो आज मैं शेयर कर रही हूँ आपके साथ एक ऐसा पैक जिसको लगाने के बाद आपका रंग भी साफ होगा। डेली आपको इसे लगाना है, फेस वॉश की तरह यूज़ कर सकते हैं, पैक की तरह यूज़ कर सकते हैं। स्किन एकदम बेबी सॉफ्ट हो जाएगी, बिल्कुल मतलब घर की चीज़ों से मैं ये पैक बताने वाली हूँ। और इसको लगाने के बाद ना एक बार में ही आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलने वाला है। इतनी सॉफ्ट हो जाएगी ना स्किन। जब आपकी स्किन सॉफ्ट रहेगी, मॉइस्चराइज रहेगी, तो आपके फाइन लाइंस और wrinkles जल्दी आएंगे ही नहीं। जितना लंबे टाइम तक आप इस पैक को यूज़ करेंगे आपकी जल्दी झुर्रियाँ नहीं पड़ेंगी, फाइन लाइंस नहीं आएंगी। तो आइए देख लेते हैं इस पैक को मैं कैसे बनाती हूँ और इसे कैसे यूज़ करती हूँ, अपने ऊपर यूज़ करके भी दिखाऊंगी। तो आज की वीडियो शुरू करते हैं।
तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने एक बाउल ले लिया है जिसके अंदर मैं एक चम्मच मलाई ऐड कर रही हूँ। बहुत लोग नहीं जानते मलाई क्या होती है। जब हम दूध को उबालते हैं और उसे ठंडा करते हैं तो उसके ऊपर एक मोटी सी लेयर आ जाती है, उसी को मलाई बोला जाता है। ये मैंने फ्रिज में रख ली थी निकाल के, और इस तरीके से मैं हमेशा निकाल के रख लेती हूँ और इस पैक में यूज़ करती हूँ। तो एक चम्मच मैंने मलाई ले ली है। अब मैं इसमें डालूँगी एक चम्मच बेसन। बेसन आपका फेस वॉश का बहुत ही अच्छा काम करता है, आपका रंग निखारने में काम करता है, साथ ही आपकी टैनिंग वगैरह जो भी होती है उसे भी रिमूव करता है। अब मैं इसमें थोड़ा सा शहद डाल रही हूँ। शहद क्या करेगा, आपकी स्किन को बहुत अच्छे से मॉइस्चराइज़ करेगा, जितनी भी ड्राइनेस होगी वो सारी निकल जाएगी।
अब मैं इसमें ओट्स डाल रही हूँ। अगर आपको स्क्रब करना है, हफ्ते में दो ही दिन स्क्रब करना है, जिस दिन आपको स्क्रब करना है उसी दिन ओट्स यूज़ करें, नहीं तो ओट्स यूज़ ना करें। जिन लोगों को बेसन सूट नहीं करता है वो इसकी जगह चावल का आटा यूज़ कर सकते हैं। अब मैं इसमें डाल रही हूँ ग्लिसरीन। ग्लिसरीन भी आपके जो स्किन है उसे टाइट करता है और डीपली मॉइस्चराइज़ करता है। सर्दियों के लिए स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है ग्लिसरीन। तो ये कुछ बूंदें मैंने ग्लिसरीन की ऐड की हैं। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ पपाया जेल। पपाया जेल सर्दियों के लिए बहुत ही अच्छा होता है, आपकी टैनिंग को रिमूव करता है, आपकी स्किन को बहुत अच्छे से मॉइस्चराइज़ करेगा। जिन लोगों के पास पपाया जेल नहीं है वो लोग इसमें एलोवेरा जेल यूज़ कर सकते हैं, वो भी बहुत अच्छा काम करता है, आपके दाग धब्बे वगैरह भी रिमूव करता है और ये भी बहुत अच्छा काम करता है। अगर आपको एलोवेरा जेल नहीं सूट करता है तो आप पपाया जेल डालिए, पपाया जेल नहीं डाल सकते तो एलोवेरा जेल, दोनों में से कोई सा भी आप यूज़ कर सकते हैं। इस तरह से मिक्स करेंगे तो ये एक पेस्ट बन जाएगा, पैक बन जाएगा इस तरह का। अब मैं इसे आपको यूज़ करके दिखाती हूँ किस तरह के यूज़ करना है इसे। इसे आपको मॉर्निंग में यूज़ करना है जब आप फेस को वॉश करते हैं तो एक ही बार यूज़ करना है, एक दिन में बार बार यूज़ नहीं करना है।
तो मैं आपको लगा के दिखाती हूँ किस तरीके से ये पैक लगाना है, कैसे सही तरीका है इसका लगाने का। तो फ़िलहाल मैं ये बिंदी वगैरह हटा लेती हूँ अपनी और इसे आपको मॉर्निंग में लगाना है, नहाने जा रहे हो उससे पहले आप इसे लगा लीजिए और बहुत ही अच्छा रिजल्ट आपको। कोई फेस वॉश वगैरह यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। इसके बाद आपको सिर्फ गर्म पानी से, गुनगुने पानी से अपने फेस को वॉश करना है। तो फिलहाल मैं आपको इस पैक को लगा के दिखाती हूँ कैसे लगाना है। अगर आपके हाथ पैर भी ड्राई रहते हैं तो उस पर भी आप ये पैक लगा सकते हैं, क्योंकि इसका रिज़ल्ट बहुत ही अच्छा है। और इसमें हमने ऐड किया है ओट्स, या फिर आप उसकी जगह चावल का आटा भी ऐड कर सकते हैं। वो बहुत ही अच्छा स्क्रब का भी काम करता है। जो मैल या टैनिंग हो गई है आपको वो भी धीरे धीरे कम हो जाएगी। और अगर आप इसे डेली यूज़ कर रहे हैं, डेली तो करना ही है, जब डेली यूज़ करेंगे तो इसमें आप ओट्स मत मिलाइएगा, उसकी जगह चावल का आटा यूज़ कर सकते हैं, पर ओट्स मत मिलाइएगा। ओट्स आपको तभी मिलाना है, हफ्ते में दो बार कर सकते हैं। स्क्रब आपको डेली नहीं करना होता है और स्क्रब बहुत ही आराम आराम से करना होता है कि स्किन ना छिल जाए आपकी। तो अभी फ़िलहाल मैंने इसमें स्क्रब डाल दिया है ताकि आपको आइडिया हो जाए कि किस तरीके से करना है। अगर आ, सिर्फ दो बार स्क्रब करना है, यानी कि आपको ओट्स सिर्फ हफ्ते में दो ही बार यूज़ करना है, नहीं तो उसको स्किप कर दीजिएगा, बिना ओट्स के बनाइएगा। तो उसकी जगह थोड़ा सा चावल का आटा ऐड कर देंगे तो भी बहुत अच्छा रिजल्ट आता है। अगर आपको रंग भी साफ करना है साथ ही साथ अपने स्किन को मॉइस्चराइज करने के साथ साथ। तो फिलहाल मैं इसे आपको यूज़ करके दिखाती हूँ अपने फेस पे कैसे यूज़ करना है।
काफ़ी थिक पेस्ट है, पतला मत करिएगा नहीं तो टपकेगा, फिर आपके कपड़े ख़राब हो जाएंगे। ये देखिए इस तरीके से आपको इसे लगाना है। अगर ये पैक बच भी जाता है तो आप इसे दो से तीन दिन स्टोर करके रख सकते हैं, क्योंकि मलाई है, ज़्यादा दिन स्टोर करके रखेंगे तो स्मेल आने लगेगी, इसलिए ज़्यादा नहीं स्टोर कर सकते। थोड़ा बहुत दो, दो दिन तीन दिन आप फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं। तो इस तरह से ये पैक मैं पूरा लगा लेती हूँ फेस पे। अब मैं इसे दस मिनट के लिए छोड़ देती हूँ। दस मिनट में पूरा तो नहीं सूखेगा, दस मिनट के लिए जितना सूखेगा उतना हम सूखने देंगे, बहुत ज़्यादा देर नहीं रखना है। दस मिनट के लिए छोड़ देती हूँ, उसके बाद आपको दिखाती हूँ क्या करना है। तो यहाँ पे दस मिनट हो गए हैं, पैक नहीं सूखा है, क्योंकि वैसे भी सर्दियाँ चल रही हैं यहाँ पे, तो पैक नहीं सूखेगा। अगर गर्मी है तो थोड़ा सूख जाएगा, तो पैक नहीं सूखा है। अब आपको क्या करना है, इस तरीके से हल्की हल्की मसाज करनी है, ऊपर की तरफ स्ट्रोक्स ले जाते हुए, कभी भी नीचे की तरफ आपको स्ट्रोक्स नहीं ले जाने होते हैं, क्योंकि उससे आपकी स्किन में और ज़्यादा झुर्रियाँ पड़ जाती है। इस तरीके से हल्की हल्की सी मसाज करनी है, इससे आपके wrinkles नहीं पड़ते। ये देखिए ऊपर की तरफ ऐसे ही करके ले जाना है, यहाँ से भी, यहाँ पे बहुत लोगों के होते हैं ना, ऐसे करके ऊपर की तरफ ऐसे ऊपर ले जाना है। अपनी मसाज जो भी करेंगे आप इस तरीके से ऊपर की तरफ स्ट्रोक्स, ऐसा करने से आपकी जो wrinkles हैं वो कम होते हैं। और ये जो पैक है वैसे ही बहुत असरदार है wrinkles के लिए, क्योंकि जब आप ठंडे पानी से फेस को धोएंगे तो ये मलाई है, इसमें बहुत सारी चिकनाई है, तो आपकी चिकनाई नहीं जाएगी और आपका फेस चिपचिप करेगा। तो आपको क्या करना है, गर्म पानी से थोड़ा सा फेस को वॉश करना है, उससे जो चिकनाहट है वो सारी ऊपर से निकल जाएगी, आपका फेस एकदम क्लीन हो जाएगा। तो मैं फ़िलहाल हल्के गर्म पानी से अपना फेस वॉश करके आती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ कि कितनी सॉफ्ट हो गई मेरी स्किन। तो यहाँ पे मैंने गर्म पानी से अपना फेस वॉश कर लिया है और ये बहुत ही सॉफ्ट हो गया है। मैं एक बार टॉवल से अपना फेस क्लीन कर लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ। इतना सॉफ्ट हो गया है इसको लगाने के बाद। और जब आपका फेस सॉफ्ट होगा, मॉइस्चराइज होगा अंदर से, तो आपके wrinkles वैसे ही नहीं आएंगे, फाइन लाइंस नहीं आएंगे। देखिए मेरी स्किन एकदम हो चुकी है बेबी सॉफ्ट, बहुत ही ज़्यादा मलाई से ना एकदम बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हो चुकी है और बहुत ही मज़ा आता है इसको लगाने के बाद। कोई फेस वॉश की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी आपको। लगाइए और इसका जो रिज़ल्ट है, फीडबैक है, मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। मुझे बहुत अच्छा लगता है जब आप लोग बताते हैं कि क्या रिज़ल्ट मिला।
तो था ना आज का ये वीडियो हेल्पफुल, तो फटाफट से इस वीडियो को कर दीजिए लाइक, क्योंकि आपके लिए मैं इतनी मेहनत करती हूँ और उस मेहनत के लिए आप मुझे एक लाइक तो ज़रूर दे सकते हैं, ताकि मैं इस तरह की और भी वीडियोस बना के लेकर आऊँ आपके लिए और आपके साथ ही शेयर कर सकते हैं उन लोगों के साथ जिनको इसकी खास ज़रूरत है। आप इसे व्हाट्सएप पे, इंस्टाग्राम, फेसबुक पे कहीं पे भी शेयर कर सकते हैं। साथ इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिएगा, वहाँ पे मेरी लेटेस्ट अपडेट्स आती रहती हैं। वीडियो आने से पहले आपको पता लग जाएगा कि कौन सी वीडियो आने वाली है। साथ ही आप मेरे और भी चैनल हैं उनको भी सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि इस तरह की बहुत ही इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशनल वीडियोज़ मैं लेकर आती रहती हूँ। नोटिफिकेशन बेल को ऑन करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि मेरा कुछ पता नहीं होता मैं कब वीडियो अपलोड कर दूं और आप इस तरह की वीडियो मिस कर देंगे अगर आपने बेल ऑन नहीं की होगी। तो इसलिए बेल ज़रूर ऑन करें ताकि सबसे पहले आपको मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन मिले। तो फिर मिलती हूँ इस तरह की और भी इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Till then good bye.